स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल MP academy पे। दोस्तों आज हम उज्जैन संभाग का shajapur jila के बारे में पढ़ने वाले हैं। जैसा कि हमने नीमच जिला कंप्लीट कर लिया है और आज shajapur jila के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो देखते हैं दोस्तों shajapur jila के बारे में क्या क्या इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों मैप में देखें शाजापुर, तो मैप में आपको शाजापुर की लोकेशन दिख रही होगी। दोस्तों शाजापुर वाले जिला के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो देखते हैं दोस्तों जो shajapur jila है आपको बताएं हमने कि यह उज्जैन संभाग के अंतर्गत आता है, इतना याद रखना है यहाँ। अब मैप में देखते हैं दोस्तों तो shajapur jila आपको दिख रहा होगा कहाँ है, ये ये कौन कौन से जिले को टच करता है, तो आपको याद रखना है ये राजगढ़ को, भोपाल को नहीं करता है दो, दोस्तों। राजगढ़, सीहोर, देवास, उज्जैन और आगर मालवा, मतलब पाँच पाँच जिलों को टच करता है दोस्तों। और ये कोई राज्य के राज्य को नहीं टच करता दोस्तों। तो आपको इतना रखना याद रखना है। और देखते हैं दोस्तों शाजापुर, तो शाजापुर में दोस्तों अगर आप जनजाति की बात करें तो देखो दोस्तों ये यहाँ की जनजाति अगर लगभग देखेंगे तो यहाँ कोरकू जनजाति पाई जाती है। कौन सी जनजाति दोस्तों? कोरकू। अब देखते दोस्तों अगर इसकी गठन की बात करें तो इसका गठन जो दोस्तों शाजापुर, मतलब शाजापुर का गठन आप देखेंगे तो उन्नीस सौ छप्पन जब जब से मध्य प्रदेश बना तभी से इसको शामिल कर लिया है दोस्तों, मतलब मध्य प्रदेश में शामिल कर लिए गए दोस्तों। और इससे अलग होकर कौन बना दोस्तों? आगर मालवा शाजापुर से अलग होकर बना। कब बना? सोलह अगस्त, सोलह अगस्त, सोलह अगस्त दो हज़ार तेरह में बना है दोस्तों। सोलह अगस्त दो हज़ार तेरह में कौन बना? आगर मालवा बना है। किससे? शाजापुर से अलग होकर, आपको इतना याद रख लेना है। और जो आगर मालवा था इक्यावनवा जिला था। आगे देखते हैं दोस्तों इसके बारे में। तो देखो दोस्तों जो शाजापुर, जो शाजापुर है गठन तो हमने बता दिया उन्नीस सौ छप्पन में हुआ है। इतिहास की बात करें दोस्तों तो शाजापुर जो जिला नाम है, नाम जो वो शाहजहाँ ने नाम दिया दोस्तों। और शाहजहाँ ने इस जिले का नाम पहले पहले शाहजहाँपुर रखा था, फिर लेकिन बाद में इसको शाहजहाँपुर कर शाहजहाँपुर के नाम से रखा गया था और जिसको अब शाजापुर नाम रखा गया है। मतलब इसको शाहजहाँ के कारण इस जिले की नाम जो शाहजहाँ के कारण इस जिले की पहचान बढ़ी है दोस्तों। आगे देखते हैं कि यहाँ कौन कौन सी तहसीलें पाई जाती हैं दोस्तों। तो यहाँ दोस्तों मुख्यतः सात तहसीलें पाई जाती हैं, आपको याद रख लेना। एक तो शाहजहाँ शाहजहाँपुर स्वयं है दोस्तों, एक है मोहन बड़ोनिया, एक है सुजालपुर, काल पीप पीपल और गुलाना। मेन है पांच ये हो गई दोस्तों। एक है अवंतीपुर बडोरिया और एक है दोस्तों अपनी क्या है पोत पोतय कला। तो आपको ये याद रखना है दोस्तों सातों तहसीलों के नाम। वैसे पूछा तो कभी नहीं जाता, लेकिन आपको इसको नाम याद करने से ये रहता है कि कोई भी अगर पूछ लिया जाए कि ये तहसील में क्या पाया जाता है तो आपको ये याद याद आएगा कि दोस्तों कौन से ज़िले में है, ये शाजापुर में है। तो इससे आपको उस ज़िले की उस तहसील से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप जिला लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगी।
नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों इसमें, तो इसकी नदियाँ की बात करें दोस्तों तो यहाँ दोस्तों जो मुख्य नदियाँ हैं, तीन, दो तीन नदियाँ पाई जाती हैं जो, लेकिन जो मुख्य नदी है दोस्तों यहाँ चीलन नदी मुख्य है दोस्तों। और नदी भी पाई जाती है जैसे पार्वती नदी हो गई, छोटी सिंधु, छोटी काली सिंध और लखुंदर नदी हो गई दोस्तों। तो आपको याद रखना है मुख्यतः यहाँ चीलन नदी, आपको इतना याद रखना है दोस्तों। और आगे देखते हैं दोस्तों इसके बारे में, तो दोस्तों अगर यहाँ के औद्योगिक केंद्र की बात कर लें तो यहाँ औद्योगिक कौन सा मक्सी औद्योगिक केंद्र है दोस्तों, जो शाजापुर का प्रमुख औद्योगिक केंद्र है। और दोस्तों हमने ये बताया कि यहाँ की जो प्रमुख नदी चीलन नदी, चीलन नदी क्यों प्रमुख हो जाती है दोस्तों, क्योंकि यहाँ एक मतलब शाहजहाँ जो शाजापुर का किला दोस्तों, जो शाजापुर का किला है वो इसी नदी के किनारे, शाजापुर का किला जो है चीलन नदी के किनारे, इसलिए ये फेमस हो जाती है दोस्तों ये नदी। आगे देखते हैं दोस्तों और इसमें क्या क्या पाया जाता है। तो आगे इस नदी के हमने बता दिया दोस्तों लखुंदर नदी, इसको लक्ष्मणा नदी के भी नाम से भी जाना जाता है। यह देवास के चांदगढ़ पहाड़ी से निकलती है दोस्तों, तो आपको याद रखना इतना। आगे चलते हैं, सिंचाई परियोजना की बात करें दोस्तों, तो दोस्तों यहाँ नर्मदा, नर्मदा काली सिंध लिंक परियोजना चल रही है दोस्तों। कहाँ? शाजापुर, मतलब शाजापुर जिला इससे लाभान्वित है। नर्मदा काली सिंध लिंक परियोजना से शाजापुर, shajapur jila लाभान्वित है दोस्तों। और ये जो नदियाँ हैं दोस्तों, जैसे आपने चीलन नदी देख ली थी हमने, तो यहाँ इस, इस इन नदियों से भी प्रभावित है कौन सा जिला? shajapur jila. आपको याद रख लेना दोस्तों। आगे देखते हैं दोस्तों मिट्टी, तो दोस्तों ये कौन कहे का क्षेत्र है, तो आपको बताया गया था ये मालवा क्षेत्र में आता है कौन? shajapur jila. तो मिट्टी कौन सी? काली मिट्टी। आपको पता है कि मालवा क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है। और आपसे अगर पूछ लिया जाए काली मिट्टी सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी पाई जाती है मध्य प्रदेश में, दोस्तों आपको याद रख लें काली मिट्टी पाई जाती है। अगर पूछा जाए परसेंटेज में सब मतलब तिरालीस से सैंतालीस परसेंट के लगभग काली मिट्टी पाई जाती है, सबसे ज़्यादा मिट्टी पाई जाती है। तो शाजापुर में भी काली मिट्टी पाई जाती है दोस्तों। इसमें ये लोहा चूना युक्त और ये कपास उत्पादन के लिए प्रमुख मिट्टी होती है दोस्तों। अब पीएच मान मतलब ये बेसिक होती है, आपको इतना याद रख लेना है दोस्तों। खनिज की बात करें दोस्तों तो वैसे मुख्यतः कोई खनिज नहीं पाया जाता, लेकिन दो तीन खनिज है दोस्तों जो थोड़ा थोड़ा मात्रा में पाया जाता है, जैसे बैराइट हो गया पाया जाता है दोस्तों। लेकिन यही ये बैराइट और बहुत जगह निकाला जाता है, जैसे जबलपुर हो गया, नरसिंहपुर, शिवपुरी, सीधी, टीकमगढ़, यहाँ भी पाया जाता है दोस्तों। और इसका फार्मूला देख लें तो बी एस फोर होता है बैराइट का फार्मूला, बैराइट सल्फेट। तो हमने देख लिया दोस्तों बैराइट मतलब यहाँ पाया जाएगा, लेकिन पूछा नहीं जाता दोस्तों क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है, ये बहुत सी जगह पाया जाता है, लेकिन बैराइट यहाँ भी पाया जाता है। जनजाति की बात हम शुरू में बताए दोस्तों, जब आपको मैप में बताए थे शाजापुर कहाँ लगता है, तो शाजापुर में दोस्तों कोरकू जनजाति पाई जाती है। और ये कोरकू जनजाति दोस्तों सतपुड़ा के आसपास में स्थानों में पाई जाती है, जैसे बैतूल हो गया, होशंगाबाद, छिंदवाड़ा, सिवनी, इन जिलों में पाई जाती है दोस्तों। तो आपको याद रखना है।
मेले की बात करें दोस्तों तो यहाँ जो मेला लगता है दोस्तों वो कंस वधोत्सव का मेला लगता है, मतलब कंस का वध होता है दोस्तों यहाँ। तो आपको इतना याद रख लेंगे दोस्तों। जिसका संबंध अब जानते हो दोस्तों कंस का संबंध किससे होगा? भगवान कृष्ण से, क्योंकि भगवान कृष्ण ने ही किसको? कंस को, कंस को मारते दोस्तों। तो आपको याद रख लेना। और दोस्तों कंस वधोत्सव के इतिहास में गोवर्धन मंदिर भी यहाँ स्थापित था दोस्तों, मतलब यहाँ गोवर्धन मंदिर भी स्थापित है, आपको याद रखना कहाँ? शाजापुर में। आगे बोलवी बोलियाँ की बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ मालवी बोली, क्योंकि मालवा क्षेत्र में आता है तो ये मालवी बोली है जो मालवाड़ी संबंधित दोस्तों। और इस बोली में बुंदेली, गुजराती और राजस्थान राजस्थानी के बहुत सारे शब्द मिलते हैं दोस्तों, मतलब ये इससे प्रभावित है दोस्तों। कौन सी? मालवी बोली। तो आपको इतना याद रख लेना है दोस्तों। पर्यटन स्थल की बात करें दोस्तों तो दोस्तों राज राजेश्वरी माता मंदिर जो बहुत प्रसिद्ध मंदिर है, कहाँ का? शाजापुर जिले का। आपको ये याद रख लेना कि शाजापुर जिले का जो सबसे प्रसिद्ध मंदिर है दोस्तों कौन? राज राजेश्वरी में। तो ये बहुत बार पूछा जाता है क्वेश्चन, तो आपको इतना याद रख लेना है। और दोस्तों ये नदी जो, ये जो मंदिर बनाया गया है ये मंदिर चीलर नदी के तट पे बनाया गया है। तो दोस्तों आपको चीलर नदी तो याद ही करना, क्योंकि इसके इस नदी के किनारे आपने अभी देखा था कि एक किला, मतलब शाजापुर का जो किला है इसी नदी के किनारे है। और राज राजेश्वरी मंदिर जो माता मंदिर जो इंपॉर्टेंट मंदिर है वो भी चीलर नदी के किनारे। तो आपको इतना याद रख लेना है दोस्तों। और आगे देखते दोस्तों तो प्राचीन इतिहास के अनुसार 300 साल पहले सन 1781 में मानीबाई पलटन ने 4 बीघा और 2 बीघा भूमि दान की थी। मतलब दोस्तों यहाँ की, यहाँ मतलब एक मानीबाई पलटन महिला थी, उन्होंने भूमि भी दान की थी, मतलब ये सब बन राज राजेश्वरी देवी मंदिर बनवाने के लिए। आगे देखते हैं दोस्तों दूसरा मंदिर जिसको पार्श्वनाथ मंदिर बोला जाता है दोस्तों, ये भी कहाँ पाया जाता है? शाजापुर में पाया जाता है दोस्तों। ये कौन सा मंदिर है दोस्तों? ये जैन मंदिर है, आपको याद रखना जैन मंदिर है दोस्तों। और नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों तो दोस्तों करेड़ी माता का मंदिर भी है। करेड़ी माता का मंदिर कहाँ मिलेगा दोस्तों? आपको शाजापुर में मिलेगा। और ये महाभारत के कर्ण द्वारा स्थापित किया गया तो राजा कर्ण द्वारा, महाभारत कालीन जो राजा कर्ण थे उनके द्वारा स्थापित किया गया दोस्तों। आगे देखते हैं तो आगे दोस्तों एक नरेश मेहता जो कहाँ संबंधित है दोस्तों? शाजापुर संबंधित है। इनको दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। कौन सा ज्ञानपीठ पुरस्कार? कब? उन्नीस सौ उन्नीस सौ बानवे में। तो आपको इतना याद रख लेना है इसके बारे में। और देखते हैं दोस्तों तो दोस्तों हमने कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ देख ली है। एक चीज़ और देख लेते हैं दोस्तों, जो काली पीपल है यहाँ दोस्तों सोयाबीन का कारखाना है। मतलब शाजापुर में काली पी पीपल में, शाजापुर के काली पीपल में सोयाबीन का कारखाना है दोस्तों। और सुजालपुर दोस्तों यहाँ प्रसिद्ध अनाज मंडी है। क्या? सुजालपुर में प्रसिद्ध अनाज मंडी, आपको इतना भी याद रख लेना है। अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लेते हैं दोस्तों किसके? शाजापुर के। तो पहला है shajapur jila उज्जैन संभाग के अंदर, इसको तो हमने देख लिया दोस्तों, उज्जैन संभाग के अंतर्गत आता है। इसे किसने? शाहजहां ने इसको स्थापित करा था। मतलब शाह शाजापुर का प्राचीन नाम शाहजहांपुर था, जिसे मुगल बादशाह शाहजहां ने इस क्षेत्र को प्राकृतिक सुंदरता के आकर्षण आकर्षित होकर एक नाम दिया था दोस्तों। बाद में इसको शाहजहाँपुर के नाम से और उसके बाद फिर इसको शाहजहाँपुर के नाम से जाना जाने लगा। शाहजहाँपुर में किले व दरवाजे को मुस्लिम स्थापित कला का प्रभाव दिखता है दोस्तों। मतलब यहाँ क्योंकि दोस्तों इसको किसने शाहजहाँ शाहजहाँ दोस्तों मुस्लिम थे, शासक थे, तो यहाँ के जो दरवाजे या किले होंगे उसमें क्या उनसे मुस्लिम समुदाय की आपको छवि दिखेगी दोस्तों। तो आप ये याद रख लेना। मक्सी औद्योगिक दोस्तों प्रमुख औद्योगिक केंद्र कहाँ का? शाहजहाँपुर का आपको हमने बताया था, ये भी याद रखना है दोस्तों। शाहजहाँपुर के पूर्व, शाहजहाँपुर को पूर्व का खान खानेड़ी खेड़ा मतलब खानड़ी खेड़ा कहा जाता है दोस्तों। मतलब इसका प्राचीन नाम देखें तो खानड़ी खेड़ा के नाम से इसको जाना जाता है दोस्तों। यहाँ की प्रमुख नदी दोस्तों बताए थे जहाँ शाहजहाँपुर का किला है, कौन सी? चीलन नदी। चीलन नदी के किनारे भी राज राजेश्वरी माता मंदिर था दोस्तों, आपको इतना याद रख लेना है। एक और बेहतरीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मतलब जो बहुत बार पूछा जाता है, मध्य प्रदेश राज्य में सबसे कम वन दोस्तों, अगर सबसे कम वन देखा जाए तो कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों? सबसे कम वन पाए जाते हैं आपको मध्य प्रदेश में शाहजहाँपुर में, मतलब शाहजहाँपुर में पाए जाते हैं दोस्तों। और सबसे ज़्यादा वन अगर पूछ लिया जाए दोस्तों कहाँ पाए जाते हैं तो आपको बताना है कहाँ सबसे कम वन कहाँ पाए जाते हैं, तो आपको पता है शाह मतलब शाहजहाँपुर में। और वहीं अगर पूछ लिया जाए सबसे ज़्यादा वन कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों, तो सबसे ज़्यादा वन दोस्तों बालाघाट जिले में पाए जाते हैं। और सबसे ज़्यादा वन बालाघाट जिले में पाए जाते हैं। और सबसे ज़्यादा कौन से वृक्ष पाए जाते हैं दोस्तों, तो आपको याद रखना है सागौन के वृक्ष सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं। किसके? सागौन के। उसके बाद साल के वृक्ष पाए जाते हैं दोस्तों। तो आपको याद रख लेना दोस्तों। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं दोस्तों इस जिले के बारे में। तो दोस्तों बालकृष्ण शर्मा नवीन, जिनका जन्म दोस्तों शाहजहाँपुर में हुआ है। और शाहजहाँपुर कौन से गांव में? भवाना गांव में दोस्तों। एक एक व्यंग व्यंग्यकार और लेखक थे दोस्तों, आपको याद रखना। और दोस्तों हमने ये भी बताया था कि जो शाहजहाँपुर से अलग होकर आगर मालवा बना, जो इक्यावनवा जिला है दोस्तों, सोलह अगस्त दो हज़ार तेरह को बना है दोस्तों। और, और सजाल जो शाहजहाँपुर जिले की एक तहसील दोस्तों कौन? सुजालपुर। वहाँ क्या दोस्तों प्रसिद्ध अनाज मंडी है, तो आपको ये भी याद रख लेना दोस्तों। और क्या दोस्तों एक एक यहाँ मकबरा है दोस्तों, किसका? मुल्ला समासुद्दीन का। हम लिख देते हैं नाम, क्या नाम है? मुल्ला समासुद्दीन, मुल्ला समासुद्दीन। ये इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पूछा जाता है क्वेश्चन बार बार कि मुल्ला समासुद्दीन का मकबरा कहाँ है, तो आपको याद रखना है दोस्तों कहाँ है? शाहजहाँपुर में दोस्तों। और दोस्तों हमने ये भी देख लिया कि चीलन नदी किनारे शाहजहाँपुर जिले शाहजहाँपुर का किला है दोस्तों। और शाहजहाँपुर की का पुराना नाम दोस्तों तो क्या था? खानड़ी खेड़ा के नाम से जाना जाता है दोस्तों। और इस इसको स्थापना किसने की थी दोस्तों? तो मुगल बादशाह शाहजहाँ ने की थी, इसकी स्थापना की थी दोस्तों। तो दोस्तों हमने इंपॉर्टेंट फैक्ट मतलब शाहजहाँपुर जिले की इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट देख लिए दोस्तों। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट जिले के साथ। धन्यवाद दोस्तों।